Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Class-7 की हिंदी बुक bal-mahabharatkatha आठवां अध्याय द्रोणाचार्य। तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों, हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं द्रोणाचार्य। तो इसे पढ़ने से पहले बच्चों देखिए कुछ जान लेते हैं कि देखिए द्रोणाचार्य जो है, जो थे वो एक गुरु थे। जैसे कि हर इंसान के जीवन में गुरु का कितना बड़ा भूमिका होता है, कितना अहम हिस्सा होता है वो, और उनसे हमें बहुत सारी शिक्षा मिलती है। अगर गुरु नहीं होंगे तो हमें बताने वाला कोई नहीं होगा, हमें आगे क्या करना है, क्या बनना है, कैसे पढ़ना है, हर चीज़ का शिक्षा देते हैं गुरु। तो इसलिए ये जो द्रोणाचार्य जो थे वो पांडवों और कौरवों के गुरु थे। तो देखिए अब हम लोग उनके बारे में पढ़ते हैं कि उनके जीवन में क्या घटनाएँ घटी, वो कितने गरीब थे और क्या किया उन्होंने। तो चलिए सब पढ़ना शुरू करते हैं हम लोग। आचार्य द्रोण महर्षि भारद्वाज के पुत्र थे। पांचाल नरेश का पुत्र द्रुपद भी द्रोण के साथ ही भारद्वाज आश्रम में शिक्षा पा रहा था। दोनों में गहरी मित्रता थी। कभी-कभी राजकुमार द्रुपद उत्साह में आकर द्रोण से यहाँ तक कह देता था कि पांचाल देश का राजा बन जाने पर मैं आधा राज्य तुम्हें दे दूंगा। शिक्षा समाप्त होने पर द्रोणाचार्य ने कृपाचार्य की बहन से ब्याह कर लिया। उससे उनके एक पुत्र हुआ जिसका नाम उन्होंने अश्वत्थामा रखा। द्रोण अपनी पत्नी और पुत्र को बड़ा प्रेम करते थे। द्रोण बड़े गरीब थे। वह चाहते थे कि धन प्राप्त किया जाए और अपनी पत्नी व पुत्र के साथ सुख से रहा जाए। उन्हें खबर लगी कि परशुराम अपनी सारी संपत्ति गरीब ब्राह्मणों को बांट रहे हैं, तो भागे भागे उनके पास गए, लेकिन उनके पहुंचने तक परशुराम अपनी सारी संपत्ति वितरित कर चुके थे और वनगमन की तैयारी कर रहे थे। द्रोण को देखकर वह बोले, ब्राह्मण श्रेष्ठ, आपका स्वागत है, पर मेरे पास जो कुछ था वह मैं बांट चुका हूँ। अब यह मेरा शरीर और धनुर्विद्या ही है, बताइए मैं आपके लिए क्या करूँ। तब द्रोण ने उनसे सारे अस्त्रों के प्रयोग तथा रहस्य सिखाने की प्रार्थना की। परशुराम ने यह प्रार्थना स्वीकार कर ली और द्रोण को धनुर्विद्या की पूरी शिक्षा दे दी।
कुछ समय बाद राजकुमार द्रुपद के पिता का देहावसान हो गया और द्रुपद राजगद्दी पर बैठा। द्रोणाचार्य को जब द्रुपद के पांचाल देश की राजगद्दी पर बैठने की खबर लगी तो यह सुनकर वह बड़े प्रसन्न हुए और राजा द्रुपद से मिलने पांचाल देश को चल पड़े। उन्हें गुरु के आश्रम में द्रुपद की लड़ लड़कपन में की गई बातचीत याद थी। सोचा यदि आधा राज्य ना भी देगा तो कम से कम कुछ धन तो जरूर ही देगा। यह आशा लेकर द्रोणाचार्य राजा द्रुपद के पास पहुँचे और बोले, मित्र द्रुपद, मुझे पहचानते हो ना? मैं तुम्हारा बालपन का मित्र द्रोण हूँ। ऐश्वर्य के मद में मत हुए राजा द्रुपद को द्रोणाचार्य का आना बुरा लगा और द्रोण को अपने साथ मित्र का सा व्यवहार करना तो और भी आखरा। वह द्रोण पर गुस्सा हो गया और बोला, ब्राह्मण, तुम्हारा यह व्यवहार सज्जनोचित नहीं है। मुझे मित्र कहकर पुकारने का तुम्हें साहस कैसे हुआ? सिंहासन पर बैठे हुए एक राजा के साथ एक दरिद्र प्रजाजन की मित्रता कभी हुई है? तुम्हारी बुद्धि कितनी कच्ची है। लड़कपन में लाचारी के कारण हम दोनों को जो साथ रहना पड़ा, उसके आधार पर तुम द्रुपद से मित्रता का दावा करने लगे। दरिद्र की धनी के साथ, मूर्ख की विद्वान के साथ और कायर की वीर के साथ मित्रता कहीं हो सकती है? मित्रता बराबरी की हैसियत वालों में ही होती है। जो लोग जो किसी राज्य का स्वामी ना हो वह राजा का मित्र कभी नहीं हो सकता। द्रुपद की इन कठोर गर्वोक्तियों को सुनकर द्रोणाचार्य बड़े लज्जित हुए और उन्हें क्रोध भी बहुत आया। उन्होंने निश्चय किया कि मैं इस अभिमानी राजा को सबक सिखाऊंगा और बचपन में जो मित्रता की बात हुई थी उसे पूरा करके चैन लूँगा। वह हस्तिनापुर पहुँचे और वहाँ अपनी पत्नी के भाई कृपाचार्य के यहाँ गुप्त रूप से रहने लगे। एक रोज हस्तिनापुर के राजकुमार नगर से बाहर कहीं गेंद खेल रहे थे कि इतने में उनकी गेंद एक कुएं में जा गिरी। युधिष्ठिर उसको निकालने का प्रयत्न करने लगे तो उनकी अंगूठी भी कुएं में गिर पड़ी। सभी राजकुमार कुएं के चारों ओर झांक झांक कर देखने लगे, पर उसे निकालने का उपाय उनको नहीं सूझता था। एक कृष्ण वर्ण का ब्राह्मण मुस्कुराता हुआ यह सब चुपचाप देख रहा था। राजकुमारों को उसका पता नहीं था। राजकुमारों को अचरज में डालता हुआ वह बोला, राजकुमारों बोलो, मैं गेंद निकाल दूं तो तुम मुझे क्या दोगे?
ब्राह्मण श्रेष्ठ, आप गेंद निकाल देंगे तो कृपाचार्य के घर आपकी बढ़िया दावत करेंगे। युधिष्ठिर ने हंसते हुए कहा। तब द्रोणाचार्य ने पास में पड़ी हुई सीख उठा ली और उसे पानी में फेंका। सीख गेंद को ऐसे जाकर लगी जैसे तीर और फिर इस तरह लगातार कई सीकें वे कुएं में डालते गए। सीकें एक दूसरे के सिरे से चिपकती गई। जब आखिरी सीख का सिरा कुएं के बाहर तक पहुंच गया तो द्रोणाचार्य ने उसे पकड़कर खींच लिया और गेंद निकल आई। सब राजकुमार आश्चर्य से यह करतब देख रहे थे। उन्होंने ब्राह्मण से विनती की कि युधिष्ठिर की अंगूठी भी निकाल दीजिए। द्रोण ने तुरंत धनुष उठाया, धनुष चढ़ाया और कुएं में तीर मारा। पल भर में बाण अंगूठी को अपनी नोक में लिए हुए ऊपर आ गया। द्रोणाचार्य ने अंगूठी युधिष्ठिर को दे दी। यह चमत्कार देखकर राजकुमारों को और भी ज़्यादा अचरज हुआ। उन्होंने द्रोण के आगे आदरपूर्वक सिर नवाया और हाथ जोड़कर पूछा, महाराज, हमारा प्रणाम स्वीकार कीजिए और हमें अपना परिचय दीजिए कि आप कौन हैं, हम आपकी क्या सेवा कर सकते हैं, हमें आज्ञा दीजिए। द्रोण ने कहा, राजकुमारों, यह सारी घटना सुनाकर पितामह भीष्म से ही मेरा परिचय प्राप्त कर लेना। राजकुमारों ने जाकर पितामह भीष्म को सारी बात सुनाई तो भीष्म ताड़ गए कि हो न हो वे सुप्रसिद्ध आचार्य द्रोण ही होंगे। यह सोचकर उन्होंने निश्चय कर लिया कि अब से राजकुमारों की अस्त्र शिक्षा द्रोणाचार्य के ही हाथों पूरी कराई जाए। बड़े सम्मान से उन्होंने द्रोण का स्वागत किया और राजकुमारों को आदेश दिया कि वे गुरु द्रोण से ही धनुर्विद्या सीखा करें। कुछ समय बाद जब राजकुमारों की शिक्षा पूरी हो गई तो द्रोणाचार्य ने उनसे गुरुदक्षिणा के रूप में पांचाल राज द्रुपद को कैद कर लाने के लिए कहा। उनकी आज्ञानुसार पहले दुर्योधन और कर्ण ने द्रुपद के राज्य पर धावा बोल दिया, पर पराक्रमी द्रुपद ने पर पराक्रमी द्रुपद के आगे वे ना ठहर सके, हार कर वापस आ गए। तब द्रोण ने अर्जुन को भेजा। अर्जुन ने पांचाल राज की सेना को तहस नहस कर दिया और राजा द्रुपद को उनके मंत्री सहित कैद करके आचार्य के सामने ला खड़ा किया। द्रोणाचार्य ने मुस्कुराते हुए द्रुपद से कहा, हे वीर, डरो नहीं, किसी प्रकार की विपत्ति की आशंका ना करो। लड़कपन में तुम्हारी हमारी मित्रता थी, साथ साथ खेले कूदे उठे बैठे। बाद में जब तुम राजा बन गए तो ऐश्वर्य के मद में आकर तुम मुझे भूल गए और मेरा अपमान किया। तुमने कहा था कि राजा ही राजा के साथ मित्रता कर सकता है, इसी कारण मुझे युद्ध करके तुम्हारा राज्य छीनना पड़ा, परंतु मैं तो तुम्हारे साथ मित्रता ही करना चाहता हूँ, इसलिए आधा राज्य तुम्हें वापस लौटा देता हूँ, क्योंकि मेरा मित्र बनने के लिए भी तो तुम्हें राज्य चाहिए ना। मित्रता तो बराबरी की हैसियत वालों में ही हो सकती है। द्रोणाचार्य ने इसे अपने अपमान का काफ़ी बदला समझा और उन्होंने द्रुपद को बड़े सम्मान के साथ विदा किया। इस प्रकार राजा द्रुपद का गर्व चूर हो गया, लेकिन बदले से घृणा दूर नहीं होती। किसी के अभिमान को ठेस लगने पर जो पीड़ा होती है उसे सहन कर करना बड़ा कठिन होता है। द्रोण से बदला लेने की भावना द्रुपद के जीवन का लक्ष्य बन गई। उसने कई कठोर व्रत और तप इस कामना से किए कि उसे एक ऐसा पुत्र हो जो द्रोण को मार सके, साथ ही एक ऐसी कन्या हो जो अर्जुन को ब्याही जा सके। आखिर उसकी कामना पूरी हुई। उसके धृष्टद्युम्न नामक एक पुत्र हुआ और द्रौपदी नामक एक कन्या हुई। आगे चलकर कुरुक्षेत्र की रणभूमि में अजय द्रोणाचार्य की द्रोणाचार्य इसी धृष्टद्युम्न के हाथों मारे गए थे। तो इस प्रकार बच्चों आपका ये जो अध्याय है वो खत्म हो चुका है। तो चलिए अब हम लोग इसका प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। तो देखिए बच्चों, आपका पहला प्रश्न है कि आचार्य द्रोण कौन थे, बचपन में वे कैसे थे? तो उत्तर लिखेंगे कि आचार्य द्रोण महर्षि भारद्वाज के पुत्र थे, बचपन में वे बड़े गरीब थे। अब है दूसरा प्रश्न कि द्रोण और द्रुपद में कैसी मित्रता थी, उन दोनों ने किस के आश्रम में शिक्षा पाई? तो उत्तर लिखेंगे कि द्रोण और द्रुपद में गहरी मित्रता थी, उन दोनों ने महर्षि भारद्वाज के आश्रम में शिक्षा पाई। अब तीसरा प्रश्न है कि राजकुमार द्रुपद बचपन के दिनों में द्रोण से क्या कहा करते थे? तो उत्तर लिखेंगे कि राजकुमार द्रुपद बचपन में उत्साह में आकर द्रोण से यहाँ तक कहा करते थे कि जब वह पांचाल देश का राजा बन जाएगा तो वह आधा राज्य उन्हें दे देगा। अब है चौथा प्रश्न कि द्रोणाचार्य की शादी किससे हुई थी, उनके पुत्र का नाम क्या था? तो उत्तर लिखेंगे कि द्रोणाचार्य की शादी कृपाचार्य की बहन से हुई थी, उनके पुत्र का नाम अश्वत्थामा था। अब है पांचवा प्रश्न, परशुराम अपनी संपत्ति गरीबों में क्यों बांट रहे थे? तो उत्तर लिखेंगे कि वन गमन के उद्देश्य से परशुराम अपनी सारी संपत्ति गरीबों में बांट रहे थे। तो उसके बाद है छठा प्रश्न, शिक्षा पूरी होने पर द्रोण ने अर्जुन से गुरु दक्षिणा में क्या मांगा? तो उत्तर लिखेंगे कि शिक्षा पूरी होने पर द्रोण ने अर्जुन से गुरु दक्षिणा के रूप में पंचाल राज द्रुपद को कैद कर लाने के लिए कहा। सातवां प्रश्न है कि द्रोण के व्यवहार से दुखी होकर द्रुपद ने क्या प्रतिज्ञा की? तो उत्तर लिखेंगे कि द्रोण के व्यवहार से दुखी होकर द्रुपद ने बदले की भावना को अपने जीवन का लक्ष्य बना लिया। उन्होंने कई कठोर व्रत और तप इस कामना से किए कि उसे एक ऐसा पुत्र हो जो द्रोण को मार सके और एक ऐसी कन्या हो जो अर्जुन से ब्याही जा सके। अब है आठवां प्रश्न कि द्रोणाचार्य परशुराम के पास धन लेने गए थे, पर धनुर्विद्या सीख कर क्यों लौटना पड़ा? तो उत्तर लिखेंगे कि द्रोणाचार्य जब परशुराम के पास पहुँचे तब तक परशुराम अपनी सारी संपत्ति दान कर चुके थे। फिर भी उन्होंने द्रोणाचार्य का स्वागत किया और बोले, ब्राह्मण श्रेष्ठ, अब मेरे पास सिर्फ मेरा शरीर और धनुर्विद्या ही है, बताइए मैं आपके लिए क्या करूं? तब द्रोण ने उनसे सारे अस्त्रों के प्रयोग तथा उसका रहस्य सिखाने की प्रार्थना की। अतः परशुराम के परशुराम ने द्रोण को धनुर्विद्या की पूरी शिक्षा दे दी। अब है नवा प्रश्न कि द्रुपद के राजा बनने के बाद द्रोण क्या सोचकर उनके पास गए? तो उत्तर लिखेंगे कि राजकुमार द्रुपद पिता पिता की मृत्यु के बाद राजगद्दी पर बैठे। द्रोणाचार्य को जब इस बात की खबर लगी तो वे बड़े प्रसन्न हुए। फिर उन्हें आश्रम में द्रुपद की लड़कपन में कही गई बात याद आई। वे सोचने लगे, यदि द्रुपद आधा राज्य ना भी देगा तो कम से कम कुछ धन तो जरूर ही देगा। यह आशा लेकर आचार्य द्रोण राजा द्रुपद के पास पहुंच गए। अब है दसवां प्रश्न कि राजा द्रुपद की कठोर बातों को सुनकर द्रोण ने क्या संकल्प लिया और वह कहाँ जाकर रहने लगे? उत्तर लिखना है कि राजा द्रुपद की कठोर बातों को सुनकर द्रोण बड़े लज्जित हुए और उन्हें क्रोध भी बहुत आया। उसी समय उन्होंने यह निश्चय किया कि मैं इस अभिमानी राजा को सबक सिखलाऊंगा और बचपन में जो मित्रता की बात हुई थी उसे पूरा करके ही चैन लूंगा। वह हस्तिनापुर जाकर अपनी पत्नी के भाई कृपाचार्य के यहाँ गुप्त रूप से रहने लगे। अब है ग्यारहवां प्रश्न कि इस हस्तिनापुर के राजकुमारों के साथ क्या घटना घटी? तो उत्तर लिखना है कि एक दिन हस्तिनापुर के राजकुमार नगर से बाहर गेंद खेल रहे थे, तभी उनकी गेंद एक कुएं में जा गिरी। तो युधिष्ठिर उसे निकालने का प्रयत्न करने लगे तो उनकी अंगूठी भी कुएं में जा गिरी। तभी राजकुमार कुएं से गेंद और अंगूठी निकालने का प्रयत्न कर रहे थे। तभी एक ब्राह्मण वहां आया और बोला कि अगर वह गेंद बाहर निकाल दें तो वे उसे क्या देंगे। तो युधिष्ठिर हंसते हुए बोले कि अगर वह गेंद निकाल देंगे तो कृपाचार्य के घर आपकी बढ़िया दावत करेंगे। द्रोणाचार्य ने बड़ी आसानी से गेंद को बाहर निकाल दिया। तब सभी राजकुमारों ने फिर विनती की कि युधिष्ठिर की अंगूठी भी निकाल दीजिए। द्रोण ने तुरंत धनुष चढ़ाया और कुएं में तीर मारकर पल भर में अंगूठी बाहर निकालकर युधिष्ठिर को दे दी। अब बारहवां प्रश्न है कि राजकुमारों के मुख से सारी घटना सुनने के बाद पितामह भीष्म को क्या महसूस हुआ तथा उन्होंने राजकुमारों को क्या आदेश दिया। तो उत्तर लिखेंगे कि राजकुमारों के मुख से सारी घटना सुनने के बाद पितामह भीष्म ने महसूस किया कि हो ना हो वे सुप्रसिद्ध आचार्य द्रोण ही होंगे। अतः उन्होंने आचार्य द्रोण का स्वागत किया और राजकुमारों को आदेश दिया कि वह गुरु द्रोण से ही धनुर्विद्या सीखा करे। तो बच्चों, इस तरह से आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो देखा आपने इस कहानी को भी पढ़ा और प्रश्न उत्तर भी आपने बना लिया। तो आप इस कहानी को बार बार पढ़िए, याद कीजिए और प्रश्न उत्तर को भी याद कीजिए। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं मुझसे। और अगर आपको अच्छा लगा, पढ़ने में मन लगा, तो आप मेरे चैनल NCERT the mind को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए, और ताकि मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.